Bollywood में अब ये कहावत बन गई है कि बिना कपिल शर्मा शो पर जाए किसी भी film का प्रमोशन अधूरा माना जाता है। यही वजह है कि कपिल शर्मा शो में जाने के लिए सेलिब्रिटीज की लाइन लगी रहती है। लेकिन ऐसा क्या है कि सिर्फ बड़ी फिल्मों का प्रमोशन ही कपिल के शो पर होता है? छोटे छोटे film स्टारों की एंट्री कपिल के शो पर क्यों बैन है? अब इसी को लेकर कमाल आर खान ने एक चौंकाने वाला खुलासा किया है। KRK के मुताबिक कपिल के शो पर अपनी film का प्रमोशन करने के लिए एक्टर्स को मोटी रकम चुकानी पड़ती है। बिल्कुल सही सुना आपने, जो स्टार इस रकम को चुकाता है सिर्फ वही अपनी film का प्रमोशन कपिल के शो पर कर सकता है। KRK के मुताबिक कपिल शर्मा अपने शो पर किसी भी film को प्रमोट करने के लिए 25 से 30 लाख रुपए लेते हैं। इस हिसाब से देखें तो कपिल के शो पर जो भी एक्टर्स आते हैं उन्हें मोटी फीस देनी पड़ती है, तभी वो शो में अपनी film को प्रमोट कर पाते हैं। इतना ही नहीं, केबीसी और बिग बॉस जैसे शो में अपनी film का प्रमोशन करने के लिए और भी ज़्यादा पैसे देने पड़ते हैं। यहाँ रकम 25 लाख से बढ़कर 50 लाख रुपए हो जाती है। यही वजह है कि छोटी फिल्मों के एक्टर अपनी film को प्रमोट करने इन शोज पर नहीं जा पाते। KRK के इस सनसनीखेज खुलासे ने कई सवाल खड़े कर दिए हैं। हालांकि इस बात में कितना सच है ये तो KRK ही जाने, लेकिन इस तरह के आरोपों पर कपिल शर्मा को ज़रूर सफाई देनी चाहिए। फिलहाल आपका क्या कहना है, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।